हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो दिसंबर मंथ की हमारी स्ट्रेटजी है वो क्या होगी, और इसमें हम लोग कवर करेंगे Economics और साथ में एग्रीकल्चर को भी। और ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसमें मैं बहुत कुछ बताने वाला हूँ। साथ में आपको Economics का ए टू जेड आप समझ जाएंगे कि इसका सिलेबस क्या है, IAS में क्या क्या पूछा जाता है, कौन कौन से टॉपिक हमें पढ़ने होते हैं और उसमें क्या सिलेबस दिया रखा है। तो ये वीडियो है बहुत ही मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, लगा लीजिए। अगर आप लोग Economics को समझना चाहते हैं, इसमें मार्क्स गेन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को धैर्य के साथ देखिए और एक कॉपी पेन आज ले लीजिए। ओके, तो आज आपको क्या करना है पहले ये बताता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा। देखिए मैं क्या क्या बताने जा रहा हूँ। देखिए इतना विस्तृत में आपको पूरा का पूरा सिलेबस बताऊंगा, ना केवल सिलेबस बताऊंगा बल्कि आपको वर्ड टू वर्ड डिस्क्राइब करूंगा। ओके, और आपको एक एक वर्ड है, जैसे कि देखिए यहाँ पर देखिए सिर्फ प्लानिंग दिया रखा है। ओके, अब प्लानिंग में आपको समझ भी नहीं आ रहा है क्या पढ़ना है, तो मैंने प्लानिंग है उसको बता दिया कि आपको इसमें प्लानिंग में क्या क्या देखना है। देखिए कितना विस्तृत में, जैसे कि रिसोर्स को हम कैसे इकट्ठे करें, तो इसमें इतना ही दिया रखा है। देखिए रिसोर्स है, इतनी ही हेडिंग दी रखी है, लेकिन इससे मैंने इतना एक्सप्लेन कर दिया है कि आपको क्या क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कौन कौन से इसमें टॉपिक आएंगे, कौन कौन से टॉपिक आएंगे, उन टॉपिक को पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है। तो इतना विस्तृत में देखिए सभी मैंने दिया है। ये pdf बहुत लंबी है, अगर आप लोग इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम पर भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मुझसे बोलिए सर मुझे Economics की pdf चाहिए तो मैं आपको दे दूंगा। साथ में अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो यहाँ पर भी मैं एक लिंक सेंड कर दूंगा। ओके, तो ये बहुत लंबी pdf है, तो चलिए हम लोग इस डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस दिसंबर महीने में आपको क्या करना है। नंबर एक, आपको वीडियो लेक्चर देखना है। नंबर दो, आपको एक रेफरेंस के रूप में कोई भी बुक लेना है, मैं आपको रमेश सिंह रिकमेंड करता हूँ। तीसरा, आपको टेस्ट देना है और आंसर राइटिंग करना है। और चौथा, आपको रिवीजन करते रहना है, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको कभी भी आप नहीं छोड़ सकते। पांचवा, आपको क्या करना है, current affair, न्यूज़पेपर पढ़ना है। इसके अलावा कोई भी मैगजीन पढ़ना चाहते हैं या फिर कोई, कोई भी कोचिंग की आप मैगजीन पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, तो आप कोई भी रोक टोक नहीं है। लेकिन मैं जितना बताता हूँ उतना करिए, इसके अलावा आप एक्स्ट्रा करना चाहते हैं तो आपको मैंने कभी भी नहीं रोका है। इसमें हम लोग टारगेट करेंगे prelims 2021 एंड 22 को। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो लेक्चर देखने किसके, Economics के। ये आपको मिलने लगे हैं लगभग में अभी सोलह सत्रह, सॉरी, सोलह सत्रह लेक्चर हैं वो कवर हो गए। अगर आप इन्हें देखना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं, जिसमें मैंने आपको Economics एकदम हलवा की तरह बताई है। यहाँ पर आई बटन होता है, इस पर क्लिक करिए, जो थ्री डॉट के बगल में होगा, इस पर क्लिक करिए, आपको पूरी की पूरी सीरीज मिल जाएगी। पहले इस वीडियो को देखिए ध्यान से, अब ऐसा नहीं है वहाँ पर जंप कर जाइए, पहले इस वीडियो को देखिए फिर अच्छे से उसको जा करके देखिए। इसमें देखिए मैंने ऐसे Economics पढ़ाई है इस सीरीज़ में कि आपको अगर Economics का ई भी नहीं पता है फिर भी आप अच्छे से समझ जाएंगे। मैं आपको एक स्टोरी के फॉर्म में पढ़ाता हूँ ना, तो आप टेंशन ना लीजिए। इसी तरह Economics में आपको पढ़ा रहा हूँ, इसी तरह पॉलिटी पढ़ाऊंगा, हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, आपको ही एग्जाम्पल बना के पढ़ाऊंगा। ओके, तो आप केंद्र बिंदु में रहेंगे तो आपको सब कुछ याद रहेगा, जैसे कि आपके पड़ोसी आपको याद रहते हैं। ओके, तो नंबर एक आपको क्या करना है, वीडियो लेक्चर देखना है। वीडियो लेक्चर देखते वक्त आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है। नंबर एक, आपको एकांत में पढ़ना है, जो भी मैं पूछता हूँ वो आप बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए। और दूसरा, आपको कॉपी पेन लेकर के बैठना है।
कॉपी पेन लेकर के बैठना है, ओके। और जो भी की पॉइंट मैं बताता हूँ उन्हें नोट करके चलना है। और नंबर दो, आपको कोई भी रेफरेंस के रूप में बुक लेकर के चलनी है, जैसे आप कोई भी पढ़ सकते हैं। नंबर एक, आपको वीडियो लेक्चर तो देखनी ही देखनी है, इसके अलावा कोई भी बुक पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, कोई भी कोचिंग की बुक पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं Economics के लिए। लेकिन मैं यहाँ पर बताता हूँ कि आप रमेश सिंह पढ़िए, ओके। अगर आपके पास कोचिंग का स्टडी मटेरियल नहीं है तो आप लोग यहाँ पर रमेश सिंह पढ़ सकते हैं, कोई बात नहीं। रमेश सिंह भी मैं आपको पूरी कंप्लीट करा दूंगा, तो ये, ये भी टेंशन ना लीजिए। साथ में आपको पाँच बजे, आपको पाँच बजे कहाँ आना है, टेलीग्राम पर आना है। टेलीग्राम पर अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक होगा, कमेंट बॉक्स में आप करिए तो वहाँ भी मैं सेंड कर दूंगा। यहाँ पर हमारे दो ग्रुप हैं जो मेन है, इन दोनों में आपको ज्वाइन होना पड़ेगा। एक में आपको स्टडी मटेरियल मिलता है, दूसरे में आपको टेस्ट होता है। देखिए अभी तक आपकी आंसर राइटिंग केवल मैं न्यूज़पेपर ही करा रहा था, लेकिन अब आपको कुछ दिनों के बाद, जैसे ये महीना अभी गुजर जाएगा, फिर मैं आपको क्वेश्चन की आंसर राइटिंग कराऊंगा, मेंस के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा, आपको दिया करूंगा, आपको लिख करके टेलीग्राम पर सेंड करने हैं। और दूसरी बात सुन लीजिए दोस्तों, आप व्हाट्सएप पे मुझसे ज्वाइन मत होइए, क्योंकि व्हाट्सएप पे बहुत लोग ज्वाइन हो जाते हैं, मुझे परेशान करते रहते हैं। इसलिए मैं टेलीग्राम पर जो भी सीरियस स्टूडेंट है वो टेलीग्राम पर ही मुझसे ज्वाइन हो और टेलीग्राम पर ही सब कुछ मांगे, ओके। और एक बात यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जो टेलीग्राम है, आप लोग मुझसे स्टडी मटेरियल मांगते रहते हैं, मैंने सब कुछ सेंड कर लिया है। आप मेरे दोनों ग्रुप में, जिसमें छः हज़ार मेंबर हैं लगभग में, उस ग्रुप में या फिर club ias वाले ग्रुप में जाएंगे, वहाँ पर एक ऐसा सर्च का ऑप्शन आता है, देख लिया करिए दोस्तों आप, ऐसा सर्च का ऑप्शन आता है, उस पर जो भी बुक चाहते हैं, लूसेंट चाहते हैं या फिर पॉलिटी की या फिर किसी भी क्लास का आप किसी भी कोचिंग का स्टडी मटेरियल चाहते हैं, एक बार सर्च तो करिए, आपको सब कुछ मिल जाएगा। मैं भी तो वहाँ से ही सर्च करके देता हूँ ना, तो आप लोग मुझे परेशान करते रहते हैं। एक बार सर्च करके खुद से देख लीजिए, ना मिले तो आप मुझसे बोलिए। अब आप लोग लूसेंट पे मुझसे मांगते हैं, बल्कि मैं वहाँ पर हज़ारों बार लूसेंट सेंड कर चुका हूँ, तो आप लोग मुझे इतना परेशान मत करिए, थोड़ा अपने आप भी कोशिश करिए ना। देखिए आपको मेच्योर होना पड़ेगा थोड़ा दोस्तों, अगर आप लोग IAS बनना चाहते हैं या फिर कोई भी ऑफिसर बनना चाहते हैं तो मेच्योरिटी होनी चाहिए। आप लोग ऐसे बच्चों की तरह करते हैं स्कूल टाइम में, मैडम हमको ये चाहिए, सर हमको ये चाहिए, ऐसा मत करिए, अपने आप थोड़ी सी कोशिश करिए ना। जबकि मैंने सब कुछ सेंड कर दिया, लगभग मैं छः हज़ार से ज़्यादा मैंने pdf सेंड कर चुका हूँ। और आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। रिवीजन किसका करना है, जो आपको फोर मंथ के मैंने एनसीईआरटी सारी कवर करा दी है उनका रिवीजन करना है। साथ में जो भी आप पढ़ते हैं, जैसे ये वीडियो लेक्चर पढ़ते हैं, इनका भी रिवीजन करना है। साथ में current affairs आपको पढ़ते रहना है। current affairs के लिए डेली मैं न्यूज़पेपर देता हूँ pdf के रूप में, तो ये भी आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं या फिर हार्ड कॉपी में लेकर के पढ़े तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा योजना कुरुक्षेत्र पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। और देखिए यहाँ पर जो रमेश सिंह है, अभी आपके पास नहीं है तो इसकी मैं pdf उपलब्ध करा दूंगा। आप लोग टेलीग्राम पर आइए, मुझसे बोलिए कि पहले तो एक बार सर्च कर लीजिए, ओके। और ना मिले तो आप लोग मुझसे कह सकते हैं, बल्कि मैंने अभी भी कुछ दिन पहले ही अभी दोबारा से सेंड कर चुका हूँ। चलिए हम लोग देखते हैं अब इसके सिलेबस के बारे में। जो Economics है, देखिए केवल Economics है, ये किस में आता है Economics? तो ये जीएस पेपर मेंस का जो जीएस पेपर थर्ड है इसमें आता है। किसमें आता है? जीएस पेपर थर्ड है, इसमें ये सारे subject आते हैं जिसमें एक Economic इंक्लूड है। इस Economic का ही आज हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं, इसी का सिलेबस है, इसी के बारे में बात करेंगे। चलिए मैं पहले इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। ये कौन सा है? जीएस पेपर थर्ड, ओके, जिसमें क्या आता है? Economy आता है, और ये सारे subject जीएस पेपर थर्ड में ही आता है। और इसमें एक subject है जो Economics है, इसी की हम बात करेंगे। चलिए देखिए इसमें पहला दिया रखा है पॉइंट, ये UPSC का सिलेबस है, मैंने अपने तरफ से नहीं बनाया, UPSC ने दिया है, उसी को मैंने यहाँ पर लिखा है। ओके, तो इसमें है Indian economy एंड इससे रिलेटेड जो भी इशू है वो आपको पढ़ने हैं। यानी कि Indian economy मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, और इससे और ये इशू कहाँ से मिलेंगे, मतलब मुद्दे आपको कहाँ से मिलेंगे, ये आपको न्यूज़पेपर से मिलेंगे, इसीलिए आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ते रहना है। और प्लानिंग, मतलब प्लानिंग हमारे देश में कैसे हुई थी डेवलपमेंट की, वो आपको देखना है, ये मैं आपको कवर करा दूंगा। और आपको रिसोर्स कैसे इकट्ठे करने हैं ये भी आपको पढ़ने हैं। जैसे रिसोर्स बहुत तरह के होते हैं, इन रिसोर्स के बारे में भी अभी हम लोग विस्तृत से जानकारी लेंगे। हम लोगों ने ग्रो, जो यहाँ पर कॉमा नहीं होगा, ओके, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ये मैंने पहले ही लेक्चर में आप लोगों के लिए बताया, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आपको पढ़ना है। और एम्प्लॉयमेंट मतलब रोजगार से संबंधित सभी मुद्दे हैं वो बहुत अच्छे से कवर करने हैं, ओके। और इंक्लूसिव ग्रोथ जो कि हम बात कर चुके हैं, इंक्लूसिव ग्रोथ को आपको जानना है और इससे रिलेटेड जो भी मुद्दे अभी चल रहे हैं वर्तमान में उन सभी को देखना है। जैसे कि अभी हमने क्या लक्ष्य रखे हैं, अभी हमने क्या लक्ष्य रखे हैं इंक्लूसिव ग्रोथ के बारे में, उनको हम अचीव कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, अभी कोरोना की वजह से क्या हमारे सामने सम, समस्याएं आ रही हैं, इन सभी को देखना है। कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं, हम इंक्लूसिव ग्रोथ को अगर अचीव करना चाहते हैं तो इसके लिए बहुत सारी योजनाएं चल रही हैं, इनको आपको देखना है। ये सब आप परेशान मत होइए, सिर्फ अभी सिलेबस देखिए, सिलेबस को पढ़िए और इसको नोट कर लीजिए। एक एक पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ आज आपको नोट करना है और सामने चिपका लेना है, मतलब एक महीने तक इसको डेली आपको सुबह उठ के पढ़ना है। और आपको क्या पढ़ना है, गवर्नमेंट बजटिंग, मतलब गवर्नमेंट का जो बजट आता है, जो फरवरी में बजट आ जाता है, ये आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। आपको मेजर क्रॉप्स मतलब जो फसल होती हैं, विभिन्न प्रकार की फसलों के बारे में पढ़ना है Economics में, और उसके पैटर्न क्या होते हैं, मतलब उनके प्रारूपों के बारे में पढ़ना है, और वो कौन-कौन से हमारे देश के कौन बहुत सारे पार्ट हैं, उनमें कौन-कौन सी प्रकार की फसलें की जाती हैं, जैसे मैदानी क्षेत्र में कौन सी की जाती हैं, प्रायद्वीपीय भारत में किस तरह की फसल की जाती है, यानी कि फसलों का पैटर्न क्या है, प्रारूप क्या है, वो आपको देखना है। और विभिन्न प्रकार के जो इरिगेशन है, मतलब हम लोग सिंचाई, ये क्या है, सिंचाई, हम सिंचाई किस तरह से करते हैं, नलकूपों के द्वारा करते हैं या फिर नहरों के द्वारा करते हैं, तालाब सिंचाई करते हैं, स्प्रिंकल सिंचाई होती है, बहुत तरह की सिंचाइयाँ होती है। तो इरिगेशन देखना है आपको, इरिगेशन टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। मैंने कहा था ना कि Economics का बहुत बड़ा सेक्शन एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, और इरिगेशन जो स्टोरेज है वो भी देखना है कि हम इरिगेशन के लिए मतलब सिंचाई के लिए हमें जल की आवश्यकता होती है ना, पानी की आवश्यकता होती है। इस पानी को हम कैसे स्टोर करते हैं। अब ऐसे हम लोग सिंचाई करते रहेंगे तो पानी भूस्तर नीचे चला जाएगा ना, जल स्तर नीचे चला जाएगा तो हमें भविष्य के लिए पानी नहीं बचेगा ना। तो हमें स्टोरेज सिस्टम भी देखना है। देखिए कितना सिस्टमेटिक हमारा सिलेबस है, इसीलिए इसको बहुत अच्छे से देखिए। इसका जो स्टोरेज है वो कैसे करते हैं, मतलब स्टोरेज का क्या-क्या सिस्टम है, हम किस किस तरह से स्टोरेज करते हैं, कौन-कौन सी योजनाएं अभी चल रही हैं स्टोरेज के लिए, पानी के लिए, वो देखना है। ट्रांसपोर्ट मतलब परिवहन देखना है, और मार्केट। देखिए परिवहन और मार्केट एक साथ में दिया रखा है। देखिए मार्केट कब डेवलप होगा, जब वहां तक जाने के लिए सड़क होगी ना। अब सड़क ही नहीं होगी तो लोग मार्केट कैसे पहुंच पाएंगे, उन्हें समस्या होगी, चीजें खराब हो जाएंगी। तो इसीलिए परिवहन और मार्केट एक साथ में दिया है। देखिए कितना सिस्टमेटिक है। और मार्केटिंग ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, आपको मार्केट किसका देखना है, मोबाइल वोबाइल का भी यहाँ पर भूल जाइए। अभी आपको यहाँ पर किस पर फोकस करना है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, यानी कि जो कृषि उत्पाद होते हैं उन पर आपको फोकस करना है। और इसके कौन-कौन से इशू हैं वर्तमान में, ऐसी कौन-कौन सी समस्या चल रही हैं उनको देखना है। जैसे कि एमएसपी बारे में बहुत सारी समस्याएं चल रही हैं, उनको आपको देखना है। साथ में देखिए इसमें बहुत अच्छी एक बात ऐड की गई है, ई टेक्नोलॉजी। आपको ई टेक्नोलॉजी पे देखना है। ई, ई टेक्नोलॉजी अभी तो ये जी चल रहा है इंटरनेट का, तो आपको देखना है ई टेक्नोलॉजी किसके परिप्रेक्ष्य में देखना है। यहाँ पर अब आप लोग स्पेस के परिप्रेक्ष्य में मत देखने लगना, जिनका उद्देश्य हो फार्मर्स के लिए, ऐसी ई टेक्नोलॉजी आपको देखनी है जिसका उद्देश्य फार्मर के लिए किया जा रहा हो। ओके, तो ऐसी बहुत सारी ऐप लॉन्च की जाती है, उन ऐप के बारे में पता होना चाहिए। बहुत सारे गवर्नमेंट ऐसे पोर्टल लॉन्च करती है जो फार्मर के उद्देश्य से होते हैं, तो ऐसे आपको पोर्टल ऐप्स के बारे में पता होना चाहिए। ये आपको देखना है। एक इसका सेक्शन है, economy का सेक्शन है। ओके, तो इसीलिए इसको देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि हमें economics क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए। आपको देखना है इशू रिलेटेड ऐसे मुद्दे जो संबंधित हैं किससे, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फर्म सब्सिडीज, मतलब प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जो फार्म की सब्सिडीज हैं उनसे रिलेटेड हैं। देखिए इसमें आ गया एमएसपी आ गया ना, एमएसपी से अभी किसान कितना विरोध कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको समझ में आ गया कौन कौन से हमें टॉपिक पढ़ने हैं। देखिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस की फुल फॉर्म होती है, इंपॉर्टेंट हो गया ना दोस्तों। अब देखिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस है और सब्सिडीज है, ये देंगे। इसके बाद आ गया पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस के बारे में। पीडीएस जिसके तहत हम लोगों के लिए राशन गवर्नमेंट बांटती है ना, यही है पीडीएस के बारे में आपको जानना चाहिए, कब स्टार्ट हुआ, कैसे कैसे इसमें परिवर्तन हुए, इसके उद्देश्यों के बारे में जानना है, किस किस के उद्देश्यों के बारे में। देखिए दोबारा से मैं क्लियर करके आपको समझाता हूँ।
किस किस के ऑब्जेक्टिव मतलब किस किस के उद्देश्य के बारे में आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो सब्सिडीज होती हैं इसके उद्देश्य कौन कौन से हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस है इसका उद्देश्य क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है इसके उद्देश्य क्या है, फंक्शनिंग एक किस तरह से काम करता है, लिमिटेशन इसकी सीमाएं क्या क्या है, मतलब ये सब्सिडी हम देते हैं इसकी कुछ सीमाएं होंगी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस इसकी कुछ सीमाएं होंगी, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है इसका भी इसकी भी कुछ सीमाएं होंगी और इसमें किस तरह से हम परिवर्तन कर सकते हैं और सुधार कर सकते हैं ये भी आपको देखना है। और इशू ऑफ बफर स्टॉक, अगर हम पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को करना चाहते हैं और साथ में देखिए दो चीज़ें ऐड हैं, बफर स्टॉक मतलब बफर स्टॉक का मतलब होता है कि हम चीज़ों को ला करके संग्रहित करें, उसका स्टॉक करें, और फूड सिक्योरिटी, देखिए जब हम किसी चीज़ का स्टॉक करेंगे जैसे कि अनाजों का स्टॉक करेंगे तभी तो हम फूड सिक्योरिटी प्राप्त कर सकते हैं, खाद्य सुरक्षा प्राप्त कर सकते हैं ना, वरना हम खाद्य सुरक्षा कैसे प्राप्त कर सकते हैं जब हमारे पास अनाज ही ना हो। देखिए इसीलिए बफर स्टॉक और फूड सिक्योरिटी को एक साथ में रखा। तो बफर स्टॉक के लिए ऐसी कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं, कितना अनाज है हम किस तरह से क्या कहते हैं संग्रहित करते हैं, गवर्नमेंट क्या योजनाएं ला रही है, इनको आपको देखना है। और कौन-कौन सी ऐसी फसलें हैं जिनका हम स्टॉक करते हैं, इन, इन चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। और फूड सिक्योरिटी ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि भारत है, अभी हम लोग फूड सिक्योरिटी की ओर जा रहे हैं। अभी हम लोगों ने अचीव तो कर ली है लेकिन बहुत सारी चीज़ें जैसे कि दाल हो गया, तेल हो गया, इनमें अभी भी हम सिक्योर नहीं है। ओके, जैसे धान गेहूँ में हम लोग सिक्योर हो गए हैं। इसके साथ में हमको देखना है टेक्नोलॉजी मिशन और देखिए एनिमल रेयरिंग के बारे में, मतलब जो पशु पालन होता है उसको भी देखना है। पशु पालन में जैसे कि दूध हो गया, मांस के पर्पज से बहुत सारी जैसे कि मछली पालन हो गया, मुर्गी पालन हो गया, अंडा पालन हो गया, ये सभी आपको देखना है। इससे क्या हम जो फार्मर हैं इनकी इनकम बढ़ा सकते हैं ना, इसीलिए हमको ये देखना है क्योंकि हमारा पर्पस है एक तरह से विकास करना और विकास में हम ग्रामीण क्षेत्र को कभी भी नहीं छोड़ सकते। ओके, इसी तरह फूड प्रोसेसिंग, खाद्य प्रसंस्करण, अगर हमें किसानों की आय बढ़ानी है, साथ में हमें अपने देश का विकास करना है, तो हमें कच्चा माल नहीं उत्पाद करना है, बल्कि कच्चे माल का निर्यात नहीं करना है, बल्कि फूड का प्रोसेसिंग करके उसको बेचना है, तब ज़्यादा हमको लाभ होगा। ऐसे हम कच्चा माल बेच देते हैं तो वो बहुत सस्ता जाता है, और जब हमको प्रोसेस करके हम बेचेंगे तो हमको बहुत लाभ होगा। ओके, जैसे मल्टीनेशनल कंपनी क्या करती है, हमसे गेहूँ खरीदती है, उसी से वो पाव भाजी बना करके हमको दे देती है। ये एक किलो गेहूँ हमसे खरीदती हैं, उसको एक हज़ार रुपये में हमको बना करके कुछ प्रोडक्ट दे देती हैं। ओके, तो क्या हुआ, फूड प्रोसेसिंग है, उससे रिलेटेड जो भी मुद्दे हैं वो हमें देखना है, उससे रिलेटेड जो भी इंडस्ट्री है उसको देखना है। देखिए फूड प्रोसेसिंग है, उससे रिलेटेड हमको क्या देखना है, फैक्ट्रियाँ कौन कौन सी इंडस्ट्री है उसको देखना है। इंडिया में इसका स्कोप क्या है, इंडिया में बहुत बड़ा स्कोप है क्योंकि इसमें कच्चा माल बहुत है हमारे पास, तो हम लोग फूड प्रोसेसिंग कर सकते हैं। जैसे टमाटर से टमाटो केचप बनाना, जैसे कि आलू हो गया, इससे हम चिप्स बना सकते हैं। तो ऐसे बहुत तरह के फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है उसको डेवलप कर सकते हैं। तो इंडिया में इसका स्कोप देखना है, स्कोप तो इसका मतलब बहुत स्कोप है इंडिया में। और इसके सिग्निफिकेंट देखनी है, लोकेशन देखनी है, किस जगह पर हम कौन सी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लगा सकते हैं। जैसे कि अगर तराई क्षेत्र में चले जाएं जहां पर आलू का उत्पादन होता होगा वहां पर ही तो हम चिप्स का उत्पादन कर सकते हैं ना, जहां पर टमाटर होगा वहां पर ही तो हम टमाटर बना सकते हैं, टमाटो केचप बना सकते हैं, टमाटो केचप बना सकते हैं। जहां पर मिर्च का उत्पादन होता है वहां पर ही तो हम क्या कहते हैं चिली पाउडर बना सकते हैं। तो आपको लोकेशन देखनी है कहाँ पर कौन सा। देखिए अब आपको कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पर ही देखिए, नेक्स्ट देखिए ऊपर थोड़े से जाइए, यहाँ पर दिया है क्रॉपिंग पैटर्न। क्रॉपिंग पैटर्न के साथ में दिया रखा है कौन से भाग में क्रॉपिंग पैटर्न कैसा है। अब आपको समझ में आ जाएगा ना कि जो तराई क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र है, यहाँ पर धान की खेती ज़्यादा होती है, धान की खेती ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर धान से रिलेटेड हम क्या कर सकते हैं, लोकेशन हम पता कर सकते हैं कहाँ पर धान का उत्पादन हो रहा है। तो इसी से हम लोग देख सकते हैं ना कि धान का उत्पादन जहाँ पर हो रहा है वहाँ पर ही हम इससे फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री वहीं तो लगाएंगे। ऐसा तो है नहीं जहाँ पर धान का उत्पादन नहीं होता वहाँ पर हम फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जा करके लगा देंगे। साथ में हम लोगों के लिए देखना है, देखिए तभी तो क्या है सारा इसका सिलेबस है एक दूसरे से कनेक्टेड है। आप इसको तभी मैं कह रहा हूँ इसको लिख लीजिए और सामने चिपका लीजिए और दिन रात इसको देखिए तो आप लोग कनेक्ट कर पाएंगे। और इसमें देखिए डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम रिक्वायरमेंट के बारे में आपको देखना है। सप्लाई चेन मैनेजमेंट मतलब जो खाद्य श्रृंखला है उसके बारे में देखना है कि हमारी जो सप्लाई चेन है वो किस तरह से वर्क करती है और क्या चीज़ें हम आयात करते हैं, क्या चीज़ निर्यात करते हैं, किन चीज़ों की हमें कमी पड़ती है, इस सभी चीज़ों के बारे में देखना है। साथ में जो लैंड रिफॉर्म, जो भूमि सुधार हुआ था इंडिया में, इसको आपको देखना है। भूमि सुधार इम्पोर्टेंट है बहुत, और आज भी इसकी बहुत ज़रूरत है। अगर हम लोग भूमि सुधार करते हैं तभी हम आज जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है उसको कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते हैं। अगर हम फार्मर की कॉस्ट कम करना चाहते हैं तो हमें भूमि सुधार करना ही करना पड़ेगा, वरना हम जो फार्मर होते हैं उनकी कॉस्ट हम कभी भी कम नहीं कर सकते हैं। हमें इफेक्ट देखना है, मतलब प्रभाव देखना है, लिबरलाइजेशन मतलब उदारीकरण का, किस पर, जो उदारीकरण का प्रभाव है वो हमें समाज पर देखना है, किस पर देखना है, economy पर देखना है। देखिए क्यों, क्योंकि हम economics का भी देख रहे हैं, अभी हम सोसाइटी यहाँ पर नहीं देख रहे हैं, लेकिन economy भी किससे रिलेटेड है, सोसाइटी से। तभी मैंने कहा हर subject एक दूसरे से रिलेटेड है। देखिए इधर बहुत ठंडी है, मेरा हाथ जाम हो गया, बिल्कुल लिख नहीं पा रहा हूँ। अभी मैं थोड़ा पहाड़ी क्षेत्र में आया हुआ हूँ, पास में इधर है, मैं इधर वैसे रहता नहीं हूँ, तो बहुत ठंडी हो गई है तो इसलिए मुझसे लिखा नहीं जा रहा है अब तो, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा ही बचा है। और आपको देखना है इंडस्ट्रियल पॉलिसी क्या है इंडिया की, ओके, इंडस्ट्रियल पॉलिसी क्या है और इसके इफेक्ट के बारे में देखना है, इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में देखना है। इकोनॉमिक ग्रोथ देखो आपका पीछा नहीं छोड़ रहा, इसीलिए मैंने आपको दूसरा टॉपिक था, मतलब जो हमारी economy की सीरीज चल रही है वो यहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने आपको इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छे से बताया कि आप लोग सोते हुए भी उठेंगे और आराम से बता देंगे। और साथ में देखना है आधारभूत संरचना, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर देखना है किससे रिलेटेड, एनर्जी, ऊर्जा, ऊर्जा के क्षेत्र में आपको क्या देखना है, जैसे कि हम सौर ऊर्जा के क्षेत्र में क्या काम कर रहे हैं, विद्युत ऊर्जा के क्षेत्र में क्या काम कर रहे हैं, इसके अलावा पवन ऊर्जा के क्षेत्र में क्या काम कर रहे हैं, ज्वारीय ऊर्जा या फिर अदर जैसे कि परमाणु ऊर्जा हो गया, सब ऊर्जाएं इसमें आ जाएंगी। दुनिया भर की जितनी ऊर्जाएं हैं, पेट्रोलियम से लेकर के जो पारंपरिक, गैर पारंपरिक, नवीकरणीय ऊर्जा, सभी आपको देखना है। पोर्ट के बारे में देखना है, इंफ्रास्ट्रक्चर हम कहाँ कहाँ पर पोर्ट विकसित कर रहे हैं, जैसे चाबहार बंदरगाह कितना इंपॉर्टेंट है, अभी आ रहा है, तो आपको पोर्ट के बारे में देखना है। हमारे यहाँ कौन से पोर्ट है, कौन से ऐसे पोर्ट है जहाँ पर जो फ्री ट्रेड है, कहाँ पर क्या है, तो आपको ये देखना है। रोड के बारे में देखना है, कौन कौन से ऐसे रोड हैं जो विकसित हो रहे हैं और उनसे किन देश, किस जगह का हम विकास करना चाह रहे हैं। बहुत सारे कॉरिडोर बन रहे हैं, इन कॉरिडोर के बारे में आपको पढ़ना है। एयरपोर्ट्स, एयरपोर्ट से आपको देखने हैं कि कहाँ कहाँ पर बन रहे हैं, कौन कौन से इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं, क्या है। और आपको रेलवेज के बारे में देखना है, जैसे कि हम विद्युतीकरण कर रहे हैं, किस तरह से इसका विकास कर रहे हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में। इन्वेस्टमेंट मॉडल, मतलब हमारे देश का इन्वेस्टमेंट मॉडल कैसा रहा है, इस बारे में आपको पढ़ना है। अब देखिए आपको यहाँ पर एक एक पॉइंट मिला ना सिर्फ। अब देखिए इसको हम और विस्तृत से अब जानते हैं। मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन तो नहीं कर सकता, देखिए मैंने आपको सिलेबस बहुत अच्छे से समझा दिया ना। अब आप लोग चाहते हैं कि इस प्लानिंग में हमको क्या क्या पढ़ना है, तो आपके लिए ये सब कुछ पढ़ना है। ओके, इस प्लानिंग में क्या क्या पढ़ना है, तो ये सब कुछ पढ़ना है। जैसे रिसोर्स को हम कैसे इकट्ठा करना चाहते हैं, तो आपको क्या पढ़ना है, जैसे कि रिसोर्स कितने प्रकार के हो सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए मैंने बता दिया आपको। फाइनेंशियल मतलब आर्थिक जो रिसोर्स होते हैं उनको भी पढ़ना है, ह्यूमन रिसोर्स को भी पढ़ना है, नेचुरल जो प्राकृतिक रिसोर्स होते हैं, संसाधन होते हैं, उनको भी पढ़ना है। हमें संसाधनों को इकट्ठा करने की जरूरत क्यों है, नीड फॉर रिसोर्स मोबिलाइजेशन, यानी कि हमें जो रिसोर्स है उन्हें इकट्ठा क्यों करना है, इसकी हमें आवश्यकता क्यों है, हमें इसका रोल देखना है सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट का। ओके, और गवर्नमेंट के रिसोर्स कौन से हैं, जैसे कि टैक्स हो गया, नॉन टैक्स हो गया, इन्हीं से तो उसका पैसा आता है ना गवर्नमेंट का, वरना वो खर्च कैसे करेगी। तो ये टैक्स क्या हो गया, गवर्नमेंट का रिसोर्स हो गया। इसमें हमको देखना है जैसे फिजिकल और मॉनेटरी पॉलिसी। देखिए मॉनेटरी पॉलिसी अभी हम लोग पूरा कंप्लीट कर चुके हैं और फिजिकल अब आपका स्टार्ट होगा। बैंकिंग सेक्टर देखना है क्योंकि ये भी एक रिसोर्स है। ओके, जैसे एनबीएफसी हो गया, बैंकिंग हो गया, कैपिटल मार्केट अभी स्टार्ट हो जाएगा, दो वीडियो के बाद में आपका स्टार्ट हो जाएगा, तो आप लोग सीरीज देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आई बटन में देख सकते हैं, ये थ्री डॉट के बगल में होता है, जिसमें मैंने आपको हलवा की तरह एकदम पढ़ाया Economics, तो आप लोग टेंशन ना लीजिए कैसे पढ़ना है। देखिए मैंने बहुत ही विस्तृत में बता दिया, जैसे कि रिसोर्स उसमें एक सिर्फ हेडिंग थी, तो आपको क्या क्या पढ़ना है। इस तरह से आप अगर इस pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं, आप देखिए एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर लिखा है जॉबलेस ग्रोथ। अब देखिए वर्ड बदल जाते हैं, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो आप बता देंगे ना। मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था ना कि अगर आपने स्टैगफ्लेशन के बारे में पढ़ा होगा तो आप लोग समझ गए होंगे जॉबलेस ग्रोथ का मतलब क्या है। ये स्टैगफ्लेशन की बात कर रहे हैं, कैसे मैंने बताया था ना स्टैगफ्लेशन, तो मैंने दो भागों में बताया था कि स्टैगनेंट प्लस फ्लेशन मतलब इन्फ्लेशन, मतलब इसमें रोजगार उत्पन्न नहीं होता है, मतलब रोजगार यानी कि बेरोजगारी की दर होती है वो भी बढ़ती रहती है, बेरोजगारी की दर बढ़ती रहती है और जो ग्रोथ होती है वो भी बढ़ती रहती है। तो इसीलिए देखो इसमें बोला है जॉब लेस ग्रोथ, यानी कि जॉब लेस है मतलब रोजगार उत्पन्न नहीं हो रहा है फिर भी ग्रोथ है, तो ये किसकी अवस्था होगी, स्टैगफ्लेशन की। यानी कि ये शब्द किसी भी तरह से पूछे, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप आंसर दे देंगे। देखिए मुझे भी नहीं पता था इसके बारे में, ये मैंने अभी देखा था जब मैं ये pdf बना रहा था तो मैंने इस वर्ड को देखा था जॉबलेस ग्रोथ, तो मैंने पकड़ लिया। क्यों? क्योंकि मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, इसीलिए मैं इसको एग्जाम्पल के रूप में दिया। तो जॉबलेस ग्रोथ क्या है, स्टैगफ्लेशन ही है। तो देखिए शब्द किसी भी तरह से बोले, आप शब्द को पढ़िए, शब्द को सोचने की कोशिश कीजिए, इसमें जॉबलेस दिया रखा है, दूसरा ग्रोथ दिया रखा है। ऐसा हमने कोई भी कॉन्सेप्ट तो पढ़ा है ना। जॉबलेस का मतलब जॉब उत्पन्न नहीं हो रही लेकिन ग्रोथ हो रही है। तो मैंने ऐसा ही एक बताया था स्टैगफ्लेशन के बारे में, यानी कि ये स्टैगफ्लेशन ही है, ओके, लेकिन शब्द बदल दिया। तो शब्द बदले जाते हैं लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप सब कुछ पकड़ लेंगे। इसीलिए मेरी वीडियो ध्यान से देखिए, बार बार आप दो बार देख सकते हैं। जैसे कभी कभार क्या होता है, फर्स्ट टाइम हम लोग Economics पढ़ते हैं तो थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं स्टार्टिंग में, कभी कभार हम सीरियस नहीं होते हैं, जैसे कि टहलते हुए वीडियो देख लेते हैं, तो दो बार वीडियो देख लीजिए, कोई बात नहीं है, ओके। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं, जैसे ग्रोथ डेवलपमेंट में आपको क्या-क्या पढ़ना है तो ये सब कुछ पढ़ना है, जैसे कि एम्प्लॉयमेंट में क्या-क्या पढ़ना है तो ये सब कुछ पढ़ना है। तो इस तरह ये बहुत लंबी pdf है। तो आप लोग अब देखिए, अब क्या है, आपको एक जो रमेश सिंह है वो कैसे पढ़ना है। तो जब भी आपको कुछ पढ़ रहे हैं, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ एग्रीकल्चर पढ़ रहे हैं, तो एग्रीकल्चर जब Economics में खुला है तो आप लोग एक खोल के रखिए सामने और देखिए कौन-कौन से टॉपिक हैं जो उससे मैच कर रहे हैं, वही टॉपिक आपको पढ़नी है। ऐसे पूरी बुक रमेश सिंह नहीं पढ़नी है कि आपने फर्स्ट पेज से स्टार्ट किया और लास्ट कर दी। और अगर आप फिर भी आपको थोड़ी डिफिकल्टी आ रही है तो आप मुझे बता दीजिए, सॉरी, तो आप मुझे बता दीजिए, मैं आपको बता दूंगा कि Economics में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। ऐसे मैं टिक करा दूंगा कि आपको ये टॉपिक पढ़ना है, ये टॉपिक पढ़ना है, लेकिन इसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा जिससे मुझे पता चले कितने लोगों की रिक्वायरमेंट है, तो उसी के हिसाब से मैं वर्क करूँगा। देखिए मैं इतने अच्छे से इतना वर्क कर रहा हूँ तो मेरे चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिए, थोड़ा सपोर्ट कर दीजिए दोस्तों, ओके। और इस चैनल को लाइक भी करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ, यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ।